हे जंकीज, कैसे हो आप सब? आप सबसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आपके पास ईयरफोन्स या हेडफोन्स है तो उसको आप लोग लगा लो इस वीडियो को देखने के लिए, क्योंकि यहाँ पर जो हम बात करने वाले हैं उसमें आपको एक रियल लाइफ एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा। मतलब मैं मिमिक करने की कोशिश करूंगा कि कैसे ये जो चीज़ें हैं ये काम करती हैं। तो अगर आपके पास हेडफोन्स या ईयरफोन्स हैं तो उनको लगा लीजिए और चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मेरे पास ये apple के एयरपॉड्स हैं, ठीक है, airpods pro जो हैं ये वाले मेरे पास हैं। मैं इनको क्या करता हूँ, अपने कान में लगा लेता हूँ। अब आपने इन ईयरफोन्स में जब भी आपने रिव्यू वगैरह देखा होगा तो वहाँ पे आपने देखा होगा कि इनके जो ये रबर टिप्स होती है ना, इन रबर टिप्स की मदद से लोग आपको बताते होंगे कि इसमें आपको पैसिव noise cancellation देखने को मिलती है। तो आखिर ये पैसिव noise cancellation क्या है या फिर ये Active noise cancellation क्या है, तो चलिए इसी के बारे में बात करते हैं। देखो, मैं यहाँ पर आपको डेमो करके दिखाने वाला हूँ। तो ये मतलब मेरा जो आपका नॉर्मल एटमॉस्फेयर है वो है, ठीक है। अब मैंने इनको अपने कान में डाल दिया, तो अब मेरे कान में कुछ इस तरह का एक नॉइज़ जो पहले आ रही थी वो नॉइज़ थोड़ी सी कम हो गई। तो इसको अब क्योंकि ये एक सिलिकॉन बेस्ड जो आपका ईयर टिप्स है ये एक सिलिकॉन बेस्ड है, तो ये क्या करता है आपके जो ईयर कैप्स हैं उसमें पूरी तरीके से फिट हो जाता है और एक तरह से आपका जो ईयर को बंद कर देता है वो। तो इस चीज़ को, मतलब ये चीज़ कोई एक्टिवली नहीं हो रही, मतलब ये जो रबर की टिप है उसकी वजह से हो रहा है, तो इसीलिए इसको हम कहते हैं पैसिव noise cancellation. आपको दिख रहा है ना, अगर मैं इसको उतार दूँ तो अब जो आवाज़ आ रही है वो अलग है, अगर मैं इसको पहन लेता हूँ तो अब जो आवाज़ आ रही है वो थोड़ी सी कम हो गई है। तो ये तो हुई पैसिव noise cancellation. ये केवल आपको ऐसे ईयरफोन्स में देखने को मिलेगी जिसमें या तो ऐसे रबर के टिप्स लगे हों या फिर जो ऐसा हेडफोन टाइप का है ना, जो पूरा ओवर the year आ जाता है और एक कप बना देता है, एक सक्शन बना देता है, उसमें भी आपको पैसिव noise cancellation देखने को मिलती है। तो अब ये Active noise cancellation क्या है, तो देखो ये मेरे ईयरफोन्स हैं, इनको मैंने लगाया, ठीक है। अब मैं अपना फ़ोन उठाता हूँ और यहाँ पर मेरा ये एयरपॉड्स में अगर मैं जाता हूँ और जैसे ही मैं यहाँ पर नॉइज़ कैंसिलेशन पर क्लिक करता हूँ तो अब देखो, देख रहे हो, इस चीज़ को कहते हैं Active noise cancellation. मतलब ये एक फिजिकल, इसके अंदर ऐसी technology यूज़ हुई है जो कि एक्टिवली आपका जो नॉइज़ है उसको कैंसिल कर रही है। अब एक्टिव का मेरा मतलब ये है कि जो भी चेंजेस भी होंगे ना, अगर बाहर कोई चेंज हो रही है आवाज़ में तो उसको भी ये अडॉप्ट करेगा और उसको चेंज करेगा, मतलब उसको रिड्यूस करेगा। तब ये चीज़ कैसे काम करती है इसको देखते हैं। तो अब आपको लग रहा होगा कि यार ये चीज़ तो बड़ी खतरनाक है, मतलब बहुत ही तगड़ी technology है ये, तो ऐसा नहीं है। चलिए पहले इसकी हिस्ट्री को देख लेते हैं। तो ये चीज़ सबसे पहले 1978 में डॉक्टर अमार बोस के दिमाग में आई थी। मतलब वो ज्यूरिख से बॉस्टन जा रहे थे और बीच में जो उन्होंने फ्लाइट ली थी उसमें इतना ज़्यादा शोर आ रहा था कि वो कुछ काम कर रहे थे और उनका बिल्कुल भी कंसंट्रेशन उस काम में हो ही नहीं पा रहा था। तो इसीलिए जो हम कहते हैं ना कि आविष्कार ही सॉरी, आवश्यकता ही आविष्कार की जननी है, मतलब necessity is the father of invention. तो बिल्कुल यही बात यहाँ पर लागू हुई और उनका जो ये दिक्कत थी उस दिक्कत को दूर करने के लिए उन्होंने इस Active noise cancellation की technology को ईजाद किया। तो चलिए देखते हैं ये काम कैसे करता है। तो ये कोई नई technology नहीं है। अब हाँ, अभी हाल के कुछ दिनों में ये बहुत ज़्यादा फेमस हो रही है, बहुत ज़्यादा आगे आ रही है, लेकिन है ये बहुत पुरानी technology. देखो, अगर मैं कुछ बोल रहा हूँ, मैंने आपको पहले भी बता रखा है, लेकिन एक बार फिर से शॉर्ट में समझा देता हूँ। अगर मैं कुछ बोल रहा हूँ तो इसका मतलब है मेरी जो वोकल कॉर्ड्स हैं वो आगे पीछे आगे पीछे हिल रही हैं और उससे जो पेट से मेरी आवाज़ निकल रही है उस वाइब्रेशन से होते हुए, तो वो मेरे यहाँ पे मेरे मुंह के पास जो मॉलिक्यूल्स हैं उनको छेड़छाड़ कर रही है, उनको वाइब्रेट कर रही है और वो एनर्जी आगे ट्रांसफ़र हो रही है। अब जब ये चीज़ आपके कान में जाती है तो वो आपके कान के पर्दे को हिलाती है और आपके कान का पर्दा जब हिलता है तो वो एक बाल टाइप के स्ट्रक्चर से, आपके कान के पास एक बाल टाइप का स्ट्रक्चर होता है, हेयर लाइक स्ट्रक्चर, वो आपके दिमाग से कनेक्टेड होता है। और जब आपका पर्दा हिलता है तो वो हेयर लाइक स्ट्रक्चर्स एक इलेक्ट्रिकल सिग्नल जनरेट करते हैं और वो सिग्नल्स आपके दिमाग में जाता है और बताता है कि हाँ भाई ये आवाज़ आई है, मतलब ऐसा कुछ बोला गया है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं साइंटिफिक माइंड्स बोलूँ तो उसका वाइब्रेशन जो है मेरे गले में वो अलग तरीके से होगी। तो मतलब जब आपके कान साइंटिफिक माइंड्स वर्ड को सुन रहे हैं तो वो अलग तरीके से हिलेंगे, और अगर मैं टेक जंकी बोलूँगा तो मेरा वोकल कॉर्ड अलग हिलेगा और आपके कान के पर्दे जो हिलेंगे वो भी अलग तरीके से हिलेंगे। तो इस तरीके से हमारा जो बेसिक साउंड का सिस्टम है वो काम करता है। अब यहाँ पर जब मैंने साइंटिफिक माइंड्स बोला तो मैं उसको अगर ग्राफिकल वे में समझाने की कोशिश करूँ तो उसका ग्राफ कुछ ऐसा बनता है, और अगर मैं टेक जंकी की बात करूँ तो मान लो एग्जाम्पल के लिए उसका ग्राफ कुछ ऐसे बन रहा है। तो अब यहाँ पर अगर हम दो तरह के साउंड को मिक्स कर दें तो क्या होगा, तो आपको देखने को मिलेगा इंटरफेरेंस। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इन दोनों ही आवाज़ को एक दूसरे में मिला देता हूँ, और अगर मैं टेक जंकी की बात साइंटिफिक माइंड्स बोला तो मैं उसको अगर, तो ये सुनो, और अगर मैं टेक बोला कुछ अजीब सा साउंड कराना, इस चीज़ को कहते हैं साउंड इंटरफेरेंस।
और अगर मैं टेक जंकी की बात।
और जब दो आवाज़ों को जोड़ दिया जाए और उससे एक साउंड बने तो उसको हम कहते हैं कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। इसमें क्या होता है, इसमें आपकी जो आवाज़ है उसकी जो हाई नोट्स है और जो लो नोट्स है वो और भी ज़्यादा हाई हो सकते हैं या और भी ज़्यादा लो हो सकते हैं, डिपेंडिंग कि आपने किस तरह की साउंड वेव्स को मिक्स किया है। और अगर हम बात करें ऐसे साउंड वेव्स की जहाँ पर ये चीज़ बढ़ने की बजाय घट जाती है, उसको हम कहते हैं डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। यहाँ पर क्या होता है, फॉर एग्जांपल मैंने एक कुछ भी बोला तो उसका जो वेव पैटर्न है वो कुछ ऐसा है। अब मैंने दूसरा कोई आवाज़ निकाला, उसका वेव पैटर्न कुछ ऐसा है। अब अगर मैं इन दोनों को आपस में जोड़ दूं तो आप ये देखो, इसका पीक ये है लेकिन इस वाली आवाज़ का पीक ये है। अब ये दोनों जब आपस में मर्ज होंगी तो आपस में एक दूसरे को ये कैंसिल आउट कर देंगी और जो आपका रिजल्टेंट आएगा वो आएगा एक सीधी लाइन, मतलब कि कोई भी आवाज़ आपको आएगी ही नहीं। बिल्कुल यही चीज़ डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस ही इन ईयरफोन्स में, Active noise cancellation वाले ईयरफोन्स में या फिर हेडफोन्स में काम में लिए जाते हैं। आपको पता चल गया ना साउंड क्या है, एक फिजिकल चीज़ है। हवा के जो पार्टिकल्स हैं वो जब फिजिकली मूव होते हैं और आपके कान का पर्दा जब फिजिकली हिलता है तब आपको चीज़ें सुनाई देती हैं। तो अब ये ईयरफोन्स क्या हैं, जब भी कोई भी बाहर से आवाज़ आती है तो इसके अंदर लगे होते हैं एक्सटर्नल माइक्रोफोन्स। जैसे फॉर एग्जांपल बाहर एक कोई प्लेन चल रही है, ट्रेन चल रही है, तो ट्रेन का शोर आ रहा है, तो अब ट्रेन की आवाज़ को ये दूसरे जो माइक्रोफोन्स लगे होते हैं अलग वाले, जो नॉइज़ कैंसिलेशन के लिए यूज़ हो रहे हैं, वो इस आवाज़ को कैप्चर करते हैं और इस आवाज़ का बिल्कुल उल्टा वेव फॉर्म वो जनरेट करते हैं खुद। तो अब इससे होता क्या है, आपके कान में आवाज़ जाने वाली थी ये वाली, लेकिन आपका जो ईयरफोन्स है या हेडफोन्स हैं उन्होंने अपनी एक आवाज़ जनरेट कर दी इस आवाज़ के ठीक उल्टी। और जब ये दोनों आवाज़ आपस में मिलकर आपके कान के अंदर गई तो वो दोनों ने आपस में कैंसिल आउट कर दिया एक दूसरे को, और जो आपके कान के पर्दे वो हिले ही नहीं, क्योंकि कोई भी मूवमेंट अंदर गई ही नहीं। तो ऐसे ही तरीके से आपके active noise cancellation headphones जो है वो काम करते हैं। अब यहाँ पर एक्टिव और पैसिव में आपको यही अंतर देखने को मिलेगा कि जो पैसिव होता है वो कांस्टेंट होता है, वो किसी भी तरह की आवाज़ आ रही है तो उससे उसको कोई मतलब नहीं है, वो किसी भी चेंज को अडेप्ट नहीं कर सकता। लेकिन जो आपका Active noise cancellation है वो चेंज को भी अडेप्ट कर सकता है। फॉर एग्जाम्पल अभी आप बाजार में हो तो वहाँ पर लोगों की जो चेचे पेपे की आवाज़ आ रही है वो आ रही है, तो मतलब उस चीज़ को वो सुनकर आपका ईयरफोन्स उसके अपोजिट की आवाज़ निकाल के उसको कैंसिल आउट कर देगा। अगर आप कहीं बाहर जा रहे हो, जैसे प्लेन में हो, तो प्लेन की जो आवाज़ आती है वो उसको रिसीव करेगा और उसकी उल्टी आवाज़ निकाल के उसको भी कैंसिल कर देगा। तो ये चीज़ एक्टिवली काम करती है, इसलिए इसको Active noise cancellation बोला जाता है। और जो आप हेडफोन्स अगर पहनते हो या फिर जो ईयरफोन सिलिकॉन टिप वाले पहनते हो, उससे वो चीज़ पैसिवली कम होती है, मतलब वो बस एक तरह से ऐसे बंद करने वाली बात हो गई। तो ये चीज़ एक्टिव और पैसिव इस तरह से डिफ्रेंशिएट किया जाता है। तो मुझे उम्मीद है आपको ये कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आ गया होगा कि एक्टिव और पैसिव नॉइस कैंसिलेशन क्या होते हैं और वो कैसे काम करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके इस घंटे वाले बटन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलना, क्योंकि हम ऐसे ही ज्ञान बांटते रहते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।